आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशी फल आज का पंचांग और भी विष्थार जानना है तो डिस्किप्शन में आज के धर्म शिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विष्थार प्रोग जान सकते हैं एक-एक मुर्तों गया में जान सकते हैं है आज के वीडियो में हम जानने वाले क्विल 12 रासीों का आज का रासी फल्डरा सथे हम जाने का जाइए को सबसमय अशुब समय में इसासुल सुब खादे रासी उसर क्या खादबा सुब ड़े आज सिभी तो हीजे निम्न क्या रहे गगा राशी घनुसर तो वीडियो मे बारा रासी का रासी फल आपको बताना आरहम करो उससे पहले आईए एक नजर डाले आज के गरहों के स्तेथी पर क्योंकि गरहों के स्तेथी पर ही पूरा रासी फल निर्भर करता है आज गुरु मेस रासी में केतु कन्या रासी में चंद्रमा विश्चिक रासी में शुक्र मंगल तोनों एक साथ धनु आसी में, बुद्ध सूरी के साथ मकर रासी में, सनी कुमु रासी में, राहु मीन रासी में विराजित है विश्चिक रासीम चंद्रमा राती के तीन बच कर चोबीस मेर तक रहेंगे फिर देर राती में चंद्रमा का धनु रासी में प्रवेस हो जाएगा तो लिश्वी ग्रहों का मिला लहाल आज के रासी फिल में हम जानेंगे तो यह बात करेंगे पहली रासी मेश रासी की परोसियों तो चोटे भाई बहनों से समंद मधूर रखने का प्रयास करें। घर से जब भी बाहर निकलें अपने वाहन को नियंतर में चलाएं धीरे चलाएं। आज लराई जगरे के साथ साथ दुरुघटना के भी योग बन रहें। तो आपको थोड़ा समल कर रहना होगा। आज किन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अंत में बताएगा सुब खादे को खा कर ही निकलें। ताकि घर से बाहर किसी प्रकार के दुरुघटना या लराई जगरे का सामना तो आपको बिल्कुल भी ना करना पड़े। व्यापार और धन की बात करें। तो आई की दिश्टी से आज की आपके लिए सामाने रहने वाला है। फिर भी अपने व्यापार पर ध्यान दें और फिजूल घर्ची से बिल्कुल बचें। विद् अंसिक तनाव रह सकता है। किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम समन्द की बात के जीवन साथी साथ सामन जस्य बना के रखने का प्रयास करें। जीवन साथी से मनमोटाओ होने की संभावना बन रही है। तो आपको ही अच्छे समन्द बना के रखने का प्रयास करन की नंबर रहने वाला 3 बात करने वरिषरासी की वरिषरासी में bandwidth रहा में आपस में प्रीम और सद्भाव बना रहे경ा in ओफिस में सहकरिमियों का सहयोग भी प्राप्त होगा तथा सरकारी कारियों सापको लाभ भी मिलेगा आज किसी प्रियेजन से आपकी मुलाकात हो सकती है व्यापार और धन की बातकेट आज पार्टनर्शिप के माध्यम से व्यापार में लाभ आपको हो सकता है सुसराल के पक प्रेम समंधों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है, महनत करें उसका फल आपको जरूर बिलेगा। मिथुन रासिम चंद्रमा छठे स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुत मिथुन रासिवालों को आज संतान के तरब से थोड़ी चिंता रह सकती है, अपने संतान का ध्यान रखें आपके अधिनस्त करमचारी और नोकरों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है, हिम्म विद्यार्थी की बात क्यार, विद्यार्थियों की एक आगरता में कमी आ सकती है, लेकिन संगर्ष के पच्चात सफलता मिलने की योग भी भी बन रहें, फिर भी आपको अपने स्वास्थत का ध्यान जोरूर रखने lliहाँ, क्रेम समन्धों के लिए आज करी माने रहने र आने वाले दिनों की योजनाएं उनके साथ सेयर करें। इससे आपके समन्ध बहतर होंगे। आज के चुकुंदर खाएंगे। आपके लिए शुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग गुलाबी रंग लगी नमबर रहने वाला है। साथ बात करेंगे अब करकरासी की करकरासीम चंद्रमा पांचमें स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुप करकरासी वालों के लिए आज का दिन अध्यात्मिक देश्टी से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। उठा पाएंगे। मित्रों तथा बड़े भाई भानों के सहयोग से कैरियर में सफलता आपको मिल सकती है। माता के स्वास्ते का भी आपको ध्यानाज रखना चाहिए। व्यापार और धन की बात करें। तो आपके भागे में व्यर्दी होगी। आई के सुरूत बढ़ेंगे व्यापार में लाब होगा। बड़े भाई भानों का सहयोग भी प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज कर दिन उत्तम रहने वाल है। सफलता की प्राप्ती होगी। जो विद्यार्थी प्रत्योगता परिक्षा की तैयारी कर रहे है उन्हें सफलता मिल सकती है स्वास्ते की बात करें स्वास्ते के देश्टी से आज की आपके लिए सामाने रहने वाला है लेकिन अपने माता के स्वास्ते का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंध की बात करें प्रेम समद्धों के लिए आज के दिन सामानने रहने वाला है, जीवन साथी से हल्की नोग जोग हो सकती है, लेकिन बाद में सब कुछ सामानने भी हो जाएगा आज के इन पाधाम खाएंगे तो आपके लिए सुप रहेगा आपके लिए आज का सुपरंग सुनारारंग लखी नमबर हैने वाला 9 बात केंगे अब सिंगरासी की सिंगरासी मुद्धरमा चौत्षे अस्थान में विराजीत हैं जिसके फ्रसुप सिंहरासी वालों के लिए आज का दिन रुकेवे कारी को फसेवे कारी को बनाने वाला दिन है जितने भी आपके रुकेवे फसेवे बिगरेवे कारी हैं उन सबको खत्म करने की कोसिस करें आज उनको खत्म करने में आपको सफलता मिलेगी मान समान में भी बि राने की कोशिस करें उन से लगया जगर की योग बंध है तो तब यहीं रहेगा कि आप अपने आप पर ही नियंतर रखें किसी से लगया जगरा तो बिल्कुल भी ना करें व्यापार औ धन की बात करें तो व्यापार में आज आपको हानी हो सकती है व्यर्थ की और फिजूल आपके लिए मध्यम रहने वाला है आज के दिन आपको किसी प्रकार की मानसिक परेसानी रह सकती है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है प्रेम समंध की बात करें तो प्रेम समंधों के लिए आज के इन सामाने से कम रहने वाला है जीवन साथी से वाद विवाद आपके हो सकते ह तो आपको आज आपसी सामन जस्य बना के रखना होगा आज के इन ब्राउन राइस यानि की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लकी नमबर 9 रहने वाला है बात करेंगे कन्या रासी की कन्या रासी चद्रमा तीस से स्थान में विराजित हैं जिसके व्रसुप आज कर दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है आज आपकी कई परकार के इच्छाओं की पूर्ती हो सकती है अपने से बड़े मतापिता या बड़े भाई बहनों के किरपा प्राप्त होगी आपको मान समान मिल पर्तिष्ठा में विर्धी होगी ओफिस में सगे समंधि होवे मित्रों में आपका मान समान बढ़ेगा आज के दिन आपके लिए कुल मिला कर सुब रहने वाला है बात करंगे व्यापार और धनकी तो कन्या रासी के जातकों के लिए आज आचानक से धनलाप की योग बन र रहे हैं व्यापारियों के लिए आज किन काफी लाबदाईक भी रहने वाला है आपके लिए अच्छे संयोग भी बन रहे हैं अगर आज किन कुछ नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नया कारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जोड़ आज का सूब समय के हैं? शूब समय में ही नयाकारी आरम करें ताकि आपको सफलता की प्रापती निश्चित तौर पर हो. विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के सामाने रहने रहने वाले, अपने पढ़ाई पर ध्यान दे, सफलता आपको इसी से मिल स्वास्थे की बात करें स्वास्थे के देश्ठी से आज करें आपके लिए बढ़िया रहने वाला है आज आपका मन और सरीर दोनों स्वास्थ रहेगा प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज करें बढ़िया रहने वाला है रिस्तों में नई शुरुवात भी हो सकती है आज कें दूद या दूद से बनी भी चिये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नीलारंग लगी नमर तीन धने वाला है बात करेंगे तूलारासी की तूलारासी मचंद्रमा दूसरे इस्थान में विराजित है जिसके आज का दिन खर्चीला रह सकता है धार्मिक कारियों पर और मांगलिक कारियों पर आपके खर्चे हो सकते हैं आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ती भी हो सकती है परसंता में विर्धियों की दिन बर खुच रहेंगे आत्म समान से भी आपका दिन आज भरा हुआ रहे करें सफलता आपको जरूर मिलेगी स्वास्त की बात के स्वास्त के देश्टी से आज कि अपके लिए मध्यम रहने वाला है गया से समंधित समस्याओं का सामना आपको करना पर सकता है तो अपने स्वास्त का ध्यान जोर रखें प्रेम समंध की बात के तो दामपत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है, विवाह के लिए आपके प्रस्ताओं आ सकते हैं, नए समन्धों की सुरुवात भी हो सकती है, आजके निम्भू अपने खाद्य पतात्य में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग फिरोजी रंग लखी नमर चार रहने वाला है, बात करेंगे विश्चीक्रासी की, विश्चीक्रासी में चंद्रमा प्रथामस्थान में विराजित है, जिसके फ्रस्व विश्चीक्रासी वालों के लिए आजके न बहुत ही साकारत्मक रहने वाला है, आजके अपने पराक्राम के बल पर और महत अपनी आये में बरोतरियोंके यातरा की वियोग बन रहे आपके लिए और धिर आपके शुब रहने वाली हैए। व्यापार औधन की बातकेद व्यापारियों के लिए आज के इन काफी बढ़िया रहने वाला है आपके लिए अच्छे संयोग भी बन रहे हैं आज के इन कुछ नयाकारी अगर आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नयाकारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जोड जाने आज का सुब समय के हैं सुब समय में ही नयाकारी आरम करें विद्यार्थि की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज के इन मध्यम रहने वाला है विद्यार्थियों को आज निंद्रा ज्यादा आ सकती है तो अपनी निंद्रा पे नियंतन रखें अ आज नए संबंधों की सुरुवात हो सकती है आज के दही खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज क्लर लखी नमर रहने वाला साथ बात कहेंगे धनुवासी की धनुवासीम चंद्रमा 12 हुए स्थान में विराजित है जिसके फ्रस और बचत आपके आज भरती भी नजर आ रही है आज आपके लिए वस्तर आभुसन और रतने खहिदने की योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के मध्यम रहने वाला है लक्ष को प्राप्त करने के लिए आपको ज़्यादा मेहन जोर रखें प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज किन मध्यम रहने वाला है जीवन साथी से दिन भर में कुछ अन्बन होने की संभावना बन रही है तो आप सी सामन जस्य बना के रखें आज किन औरेंज जियाने की संत्रा खाएंगे ताब के लिए सुब प्रेम समंधों के लिए आज किन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है आज आपको पड़िवार जनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके छोटे भाईबानों से ओफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा आपको आज किन आपके लिए यात्रा की योग बन रहे है औ प्रेश का कोई भी सामान उनके लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है उनके व्यापार में विर्धि होगी कहीं अगर आपके पैसे बकाया है तो वहां से पैसे जोड़ मांगें वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है, मेनद करें उसका पूरा फ़ल आपको जरूर मिलेगा, स्वास्त की बात करें स्वास्त के देश्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और आप कुमरासी की, कुमरासीम चंद्रमा दसमें स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुप कुमरासी वालों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है, परतिष्ठा में विर्धी होगी हर जेगा आपको मान समान मिलेगा, भविश्य के लिए आपको इस साकारात्मक योजनाज बना सकते हैं, दूसरे सब्दों में कहें तो आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाज दिनों में सफलता की प्राप्तिक करवा सकता है, व्यापार और धन की बात के सभी प्रकार की भौतिक सुक्ष भी विधायें आपको मिलेंगी, जैसे मकान, भूमी वाहन, माता के सुक में भी विर्दी होगी, जो भी कारी आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं, उसमें आपकी रूची बनी रहेगी, जिसके फलसरूप उस कारी में आपको सफलता भी मिलेगी, आर्थिक दिश्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, व्यापार में आज और स्थिर रह सकती है, किसी प्रकार की चिंता आपको रह सकती है, तो अपने स्वास्ते का ध्यान जरूर रखें, प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज के इन सामाने रहने वाल है, जीवन साथी से आप सी सामंजस से बना के रखें, आज के इन ब्राउन सुख मिलेगा पूजा पाठ में धर्मिक कारियों में आपका मन लगेगा भगवान की किरपा भी आप पर बनेगी सरकारी ओफिस से समंदित कारिया आपका सफल रहने वाले हैं व्यापार और धन की बात के धन प्राप्ति के नए अफसर आपको मिल सकते हैं व्यापार में भी में सकताब होगा औफिस में भी सह करिम्यों का सहयोग प्राप्त होगा तो अपने व्यापार पर ध्यान दें विद्यार्थी की बात कि विद्यार्थिंगों के लिए आजकी स्वास्ति खराब होता हैं इसका प्रेम समंद्ध के लिए आजकी थीक ठाक कहा hyvä सकता है जीवत सा आज किन Sorry घाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज खुब रखन, पी लारंग, ललस्तकिन नम्मर रहने वाल है छे तो मित्रों यह तो थाज के 12 राशी का राशी फल, अब जालनेते हैं आज का सूब समय, आज का सूब समय यानि की गुलिकाल, दिन के एक बच का 57 मिर्स लेकर, दिन के तीन बच का 19 मिर्ट तक रहने वाला है, इस समय में कोई भी छोटा मिर्टा कारी है, तो से आरम करिया जा स आपको नुक्सान हो सकता है, सूब खाथी, ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि आज सूम भा रहा है, लेकिन दरपंदक कड़ी आता है, हम कहेंगे, तो आपके कड़ी बढ़ेंगे, तुम तो यह तो थाज का संपून राशी फल, कल के संपून राशी फल के लिए जूरे रहिए ध आरम सिक्चा, जे माता दिन